देश नीती किवल सच्ची और पक्की खबरे अपने राज को स्थापित करने के लिए इस हद तक मादा हो गई है कि फारूक अब्दुल्ला के खिलाब फिर से E.D. ने एक बड़ी कारवाई की है लेकिन क्या होगा इसका अंजाम जानेंगे लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कि पूरा मामला है क्या ख़बर इंडियन एक्स्प्रेस की है लिखा है E.D. goes to court with press charges against पारूक अब्दुला in JKCA case Last month, the Jammu Kashmir High Court squashed the charge sheet filed by E.D. under the PMLA against पारूक अब्दुला and some other former office bearers of the JKCA on the ground that the Central Agency did not have jurisdiction in the case कहा गया है कि पिछले महिने ही Jammu Kashmir के High Court ने squash कर दिया था इस मुद्दे को ये कहकर कि ये केंद्रिये agency के jurisdiction उसके अधीन जो है वो ये case नहीं आता है तो आखिर ऐसी क्या urgency हो गई ऐसी क्या परिशानी हो गई ऐसी क्या मतपूर्ण या मैं कहूँ ऐसी कितनी जल्दबाजी हो गई कि E.D. को फिर से जो है कारवाई करनी पड़ गई E.D. को फिर से जो है इस corruption case में किस money laundering का case आपको बताऊंगे लेकिन पहले आपको याद दिला दू कि लगातार E.D. भारती जनता पार्टी के इशारे पर काम करता है सुप्रीम कोट ने खुद कहा था कि आप जो है पिंजडे का तोता है पिंजडे का तोता कहने के बाद पिकेंड चूस करके इंसाफ दिलाने का काम या आरोपी जो नहीं भी है उसको आरोपी बना कर उन्हें सजा दिलवाने का काम किस तरीके से किया जाता है ये बात किसी से छुपी नहीं और सुप्रीम कोट ने खुस इस बात पर E.D. को लगातार फटका रहा है लेकिन फिर भी E.D. अपने हरकतों से बाज नहीं आ रहा है अमानातुल्ला खान जो आब आदमी पार्टी के नेता है उन्हें किस तरीके से जबरन उनके घर में जाकर उन्हें उठाकर E.D. ले गई थी ये बाद भी प्रत्यक्ष है और अब पारुक अब्दुल्ला के खिलाब केस के लिए इतना जादा इनको जल्दबाजी हो रही है क्योंकि पहले चरण का चुनाव, पहले चरण का मतदान एक हफते बाद होना है और E.D. की इतनी अरबड़ी बात को तो बता देती है कि जम्मो कश्मीर में भारती जंता पार्टी की स्थिती बहतर नहीं है और अगर बहतर होती तो सरकारी एजिंसियों का प्रयोग नहीं करना पड़ता याद है आपको अरबिंदे के जिवार को किस तरीके से जेल के सलाखों के पीछे ठूस दिया गया कब जब चुनाव होने थे, जब दिल्ली में चुनाव होने थे, जब लोकसभा के चुनाव होने थे तब विपक्षियों को जो है उनके मूद अबाने के लिए या तो पहले उन्हें रिश्वत दी जाती है, पहले उन्हें लालच प्रलोभन दिया जाता है वो नहीं फस्ते हैं प्रलोभन में तो फिर उन्हें जो है जेल का रस्ता दिखा दिया जाता है कुछ यहीं जारखण में नजर आया, क्या हुआ हेमन सोरेन के साथ, हेमन सोरेन को प्रलोभन दिया गया लेकिन उन्होंने अस्विकार कर दिया, उसके बाद उन्हें जेल के सिलाखों के पीछे रख दिया गया, उसके बाद जारखण में हेमन की सरकार गिनाने के लिए इन्हो कि विपक्षियों के साथ सौधे बाजी करना विपक्षियों को डराना धमकाना क्या इस तर्ज पर भारतिय जंता पार्टी चुनाव लड़ती है बिलकुल इसी तर्ज पर मौझूदा लोकतंत्र में बीजेपी की यही स्ट्राटेजी है यही कारण है दोस्तों कि कोई भी इस च नहीं मेनिपेस्टों में दिखिती है तो वह लागु नहीं कर पाती है में पेदिखती है गजेए कि mús को प्र आएं जो है प्र लोगा तो लेकिन घुटक लालसा है उनकी जो इच्छा हैं उसको मत पूरा करो लेकिन विपक्ष के लोग पर इनका ज्यादा ध्यान रहता है इसको लेकर मैं आपको दोस्तों पूरी तब्दीश से ख़बर बताती हूं कि अभी क्या टाइमिंग है समझ यह एक हफते है बार बार दोहरा रहे हूं 18 सितं नमबर को पहले चरण का मतदान है और ऐसे में अभी फारुक अब्दुल्ला के केस क्यों क्यों एडी क्या चाह रही है क्या जिरफतार करना चाहरी है फारुक अब्दुल्ला को क्या वोट परसेंटेज कम हो जाए क्या गलत संदेज दिने का काम जमुकश्मीर में किया जा खबर देखिए आज तक यह फारुक अब्दुल्ला की क्या बड़ेगी मुश्कले करप्शन मामले में नए आरोपों के साथ कोट पहुंची एडी जमुकश्मीर में विदानसभा की 90 सीटों के लिए तीन चैरणों में मतदान होना है चुनाव में पारुक अब्दुल्ला क किस साथ उनकी पाठी का कडवंधन कोई मजबूरी नहीं है बलकि जमुकश्मीर के विकास और पूर्ण राजे का दर्जा बहाल करने के लिए समय की जरूरत है और इसी के साथ खबर देखिए इंदुस्तान की जमुकश्मीर में दानसभा चुनाव से कुछ दिन पहले कि अदालत पहुंची है इडी ने अदालत में नए आरूपों का संग्याल लेने का अग्रह किया है अगर अदालत याचिका स्विकार कर लेती है तो फारूप के खिलाप फायार दर्ज हो सकती है बता दे कि पिछले महीं जमुकश्मीर हाई कोट ने इडी के आरूपों को ख 411 और 424 यानि बहिमानी से चोरी की संपती प्रात करना और बहिमानी अदोकादटी से संपती हटाना या चिपाना जोडने का अनरोध किया है अब दोस्तों बता दो कि यह पूरी पूरा मामला तो मैंने आपको बता दिया लेकर पहले भी कोट का रुख अपनाया था इडी यह तब कोट ने तो बना कर दिया कोट की तरह से कोई सायत आइडी को प्राप्त है यह तो अब चुनाव से ठीक है एक हपते पहले इस तरीके का रुख क्यूं अपनाया गया इसको लेकर खुद अब दुल्ला क्या कह रहे है फारुक अब्दुल्ला समधाता हो उसे कहते है हमें पता था कि ऐसा कुछ होगा मुझे बारा मुला संसदिय शेतर के लोगों के लिए दुख है क्योंकि यह जमानत उन्हें सेवा करने का यह संसद में उपस्तित होने के लिए नहीं दीगे है हालाकि उन्होंने कहा कि यह देखना बाकी है कि मतदाता रशीद के अंतरिम ज वुच़े जाने पर अबदुल्ला ने कहा कि वहारे इस मुद्य पर बहुत सतर है लेकिन अच्छा है कि महबूबा ने खुले तोर पर वह कह दिया है कि जो चीज कई लोग सोच रहे थे उन्होंने कहा कि महबूबा ने इस पष्ट रूप से कहा है कि रशीद भाजपा की न का भी दिक्र है भुँहा मुटती का भी दिक्र मैंबुहा कुणान से रखते हैं कश्मीयक की ओढती है का यह जो लोग जेल में उनकी ओढ़िखारों की बात है कंड यह आँ के और अमर अबदुल्ल्ला क्या कहते हैं वो भी कि भारतिय जंता पार्टी जमु कश्मीर में जीतने का उद्देश रखती है तो वो स्वतंत्र जो उमीदवार किसी पार्टी सिंबल पर नहीं बलकि निर्दलिये चुनाव लड़ रहे हैं उनको भी साथ मेला सकती है उनके साथ भी गटबंदन कर सकती है तो ऐसे में बड़ा कॉंफरेस पर सवाल उठा रहे थे कि क्या कोंग्रेस की मानसिकता नैशनल कॉंफरेस वाली है तो क्या अगर आप निर्दलिये लोगों के साथ गटबंदन करेंगे तो मिच्शा भारतिय जंता पार्टी क्या आपकी विचारधारा भी निर्दलिये कि जो विचारधारा वै प्रत्याशियों के साथ गडबंदन बनाकर सरकार बे आने पड़ रहा है तो इससे बुरी दुरगती और क्या हो सकती है लेकिन एक बास फच्ट है दोस्तों भारती जंता पार्टी के लिए मुश्किले जमू कश्मीरों इतनी बढ़ चुकी है कि अब ED का सहारा लेना पड़ रहा है जिस ED को सुप्रीम कोटे इकनी बार फटका रहा है जिस ED की धजिया उड़ाने का काम या पर कोट द्वारा किया गया है वो ED अपने नाकाम बाजियों से नाकाम हरकतों से बाज नहीं आ रहा है लिहाज़ा भारते जंता पार्टी की टेंशन बढ़ी ही होगी जिसकी वज़े से ED का सहारा लेना पड़ रहा है इसको लेकर दोस्तों हमार पास जो भी ख़बर थी हमने आपको बताया है लेकर एक बात जो आपको भी सोचने वाली है वो ये है कि आखिर ये टाइमिंग, ये ED की टाइमिंग कि किसी पर केस करना है किसी पर कोट किसी पर कुछ फाइल करना है कोट से कुछ गुहार लगाने है गुजारिश करना है तो ये चुनाव से ठीक पहले क्यूं किया जाता है क्यूं हमेशा विपक्ष के नेताओं के खिलाफ इस तरीके के केस इस तरीके के खीजो जो है ठुप दिये जाते है और चुनाव के समय क्यूं होता है क्या भाजपा इत जाज़ा तोर देखते रहे है देशनीती धनिवाद